ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर स्वागत है Desh ki Baat में, और आज हम Desh ki Baat कर रहे हैं जेडीयू के सांसद अली अनवर साहब के साथ। तो अली अनवर साहब, आपने अभी ब्रेक पर जाने से पहले बात की थी कि तामीरी काम में टाइम लगता है और तोड़ फोड़ का काम जल्दी हो जाता है, उनके पास रिसोर्सेज ज़्यादा हैं, हमारे पास रिसोर्सेज कम हैं। आखिर क्या वजह है कि ये परिवार के तमाम लोग, चाहे वो मुलायम सिंह यादव हों, लालू यादव हों, नीतीश कुमार हों या देवगौड़ा जी हों या और भी कई लोग हैं जो अभी इस मोर्चे में आपके साथ नहीं हैं, वो कॉरपोरेट जगत का भरोसा नहीं जीत पाए, कभी उनके ऊपर कॉरपोरेट जगत का हाथ नहीं रहा और फाइनेंशियल क्राइसिस से लोग चुनाव जब भी आता है इनके सामने बड़ा संकट होता है कि चुनाव लड़ने के लिए पैसा नहीं आता है।
देखिए, दुनिया का इतिहास है कि बड़े-बड़े काम और युगांतकारी काम गरीब लोग ही, आम लोग ही करते हैं। ये कारपोरेट के सहारे चलने वाले लोग, ये तड़क भड़क, ये शान शौकत, तो ये ज़्यादा दिन तक टिकता नहीं है। तो अभी टिक रहा है, लेकिन ये बुमरैन करेगा, इन्हीं के सर पर गिरेगा। झूठ की जो खेती बाड़ी है ये ज़्यादा दिन नहीं चलेगी। तो वो उनकी आइडियोलॉजी का हिस्सा है। हिटलर की का देखिए, हिटलर की आइडियोलॉजी देखिए, किस तरह से उसने लोगों को माने उकसाया और किस तरह से उन्माद फैलाया और किस तरह से झूठ, जाल, फरेब का सहारा लिया और किस तरह से पूरी दुनिया के लिए बर्बादी का सबब बना।
क्या ये जो मौजूदा सरकार है क्या उसी रास्ते पे चल रही है?
बिल्कुल, वो फलसफा वही है, उनकी आइडियोलॉजी वही है। देखिए, हिटलर ने भी पहले अपने पार्टी पर कब्जा किया, उसके बाद उसने सरकार बनाई और उसके बाद दुनिया को विश्व युद्ध में झोंक दिया। तो ये है, ये बहुत बड़ा खतरा है। इसीलिए जो भी समझदार लोग हैं वो मोटा-मोटी समझ गए हैं और बाकी बचे खुचे लोग समझ जाएँगे और ये अब लड़ाई होगी, आर पार की लड़ाई होगी।
लेकिन अली अनवर साहब, आर पार की लड़ाई कब होगी? अभी तो लोकसभा चुनाव में साढ़े चार साल बाकी हैं। इससे पहले बीजेपी लगातार राज्यों में भी कब्जा करती जा रही है, महाराष्ट्र में कब्जा हो गया है, हरियाणा में हो गया है, और अब बीजेपी का दावा है कि साहब झारखंड में भी हमारा झंडा फहराएगा, कश्मीर भी निशाने पर है, अगले बार बिहार और उत्तर प्रदेश है। तो जब तक लड़ाई, जिस लड़ाई की आप बात कर रहे हैं आर पार की लड़ाई, तब तक तो मुझे लगता है कि सब जगह बीजेपी की सरकार बन चुकी हो।
देखिए, हम लोग लोहिया हम लोगों के आदर्श हैं। तो लोहिया जी कहते थे कि ज़िंदा कौमें पाँच साल इंतज़ार नहीं करती, तो चलता रहेगा। उनका पाप का जो घड़ा है वो भरने में कुछ समय लगेगा ना। अभी नया नया ये है, सब लोगों का एक बैग तो मोह भंग होता नहीं है, तो धीरे धीरे मोह भंग होगा। लेकिन हम ये कह रहे हैं कि हम लोग इधर से कमर कस रहे हैं और लड़ाई की तैयारी हम लोगों ने शुरू कर ली है, दिशा सही है। अब देखिए कितना परसेंट इनको वोट मिला था लोकसभा के चुनाव में, सीधा सीधी हिसाब है, इकतीस परसेंट के वोट पर ये जीते हैं। और इसका मतलब कि 69 परसेंट वोट तो उनके खिलाफ है। तो 69 परसेंट का अगर आधा भी अगर एकजुट हो जाए तो उनसे भारी पड़ेगा, उनसे भारी पड़े पड़ेगा। लेकिन आधा ही क्यों, और बड़ा हिस्सा हम लोग एकजुट करके इनको पटखनी देंगे। बिहार में वो किया है, उत्तर प्रदेश में आप देख लीजिए, आज कहाँ नहीं हारे हैं बाई इलेक्शंस में, गुजरात तक में हारे हैं, कर्नाटका में हारे हैं, कहाँ नहीं हारे हैं। दिल्ली में भी थोड़ी सी वो आपको समझदारी अगर लोग दिखाएं, उत्तर प्रदेश में देखिए इनकी क्या हालत हुई। तो इसीलिए ऐसा नहीं है, हरियाणा में और वहाँ की स्थिति कुछ ऐसी रही है, एंटी इनकम्बेंसी भी रही है। और आप जान लीजिए कि ये जो बीजेपी का कुछ किया कराया नहीं है, कांग्रेस का इस तरह का फेलियर हुआ और कांग्रेस ने कुछ अच्छे भी काम किए तो उसका इम्पैक्ट नहीं बना, उस पर इनका जो करप्शन था, इनका घोटाला था, वो सब हावी हो गया। तो एंटी इनकम्बेंसी भी था और फिर आपस में सेकुलर फोर्सेज उस तरह से एकजुट नहीं हो पाए।
जो मुल्क के आप हालात बता रहे हैं जिसमें कि आपको लगता है कि सब जो मौजूदा सरकार है वो हिटलर की तरह काम कर रही है और ये मुल्क के लिए अच्छे हालात नहीं हैं, तो क्या इसके लिए आप कांग्रेस को कितना बड़ा जिम्मेदार मानते हैं? क्योंकि
ये मैं हिटलर की तरफ मैं सिर्फ नहीं कर रहा हूँ, हम लोग तो बहुत पहले से कहते हैं। ये बीजेपी के एमपीज भी हम लोगों के, हम लोग आपस में तो बतियाते हैं ना सेंट्रल हॉल में बैठ करके, आ, आ, लॉबी में घूमते चलते, ट्रेन में, हवाई जहाज में बतियाते हैं, तो वो लोग भी कहते हैं कि एकदम हिटलर की चाल चल रहे हैं। वो लोग डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं, एक दूसरे को शक संदेह की नज़र से देख रहे हैं। और उनके मंत्रियों की हालत तो साहब मैंने क्या कहा जाए, जो कहा जाता है कि चपरासी भी उससे आज़ाद अपने को महसूस करता है, उनके मंत्री की ये हालत है। उनके बड़े-बड़े नेताओं की हालत देख लीजिए, आडवाणी साहब की हालत देख लीजिए, सुषमा स्वराज जी की हालत, राजनाथ सिंह जी की हालत, मनोहर मुरली मनोहर जोशी जी की हालत, गडकरी जी की हालत देख लीजिए। तो एक न एक दिन देखिए लग रहा है कि अपोजिशन कमजोर है, लेकिन उनकी पार्टी के अंदर भी ये डेमोक्रेटिक, ये जर्मनी नहीं है। और जर्मनी में जो सेकेंड वर्ल्ड वार थोपा हिटलर ने, उसके बाद से बहुत सारे तजुर्बे लोगों को हुए हैं, तो उससे भी उनके पार्टी में भी विद्रोह होगा, आज नहीं तो कल।
तो आप आपके पास अपनी कोई रणनीति नहीं है इस निज़ाम के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद करने की। आप सिर्फ इंतज़ार कर रहे हैं कि साहब उनकी पार्टी में विद्रोह होगा, उनके पाप का घड़ा भर जाएगा और जनता उन्हें नकार देगी।
अरे भाई, रणनीति नहीं है तो हम लोग, रणनीति नहीं है तो हम लोगों ने बिहार में इनको उपचुनाव में ऐसे ही पटकनी दी।
पोज करने के लिए आप
हम लोग अपने झगड़े को निपटा करके एकजुट हो रहे हैं, ये हमारी रणनीति है। हमारी रणनीति ये है कि हम उनको याद दिला रहे हैं कि आपने ये ये वादा किया था, काला धन लाने का वादा किया था, आपने बेरोजगारी दूर करने का वादा किया था, आपने महंगाई दूर करने का वादा किया था, आपने बिहार को स्पेशल कैटेगरी स्टेट बनाने का वादा किया था, स्पेशल पैकेज देने का वादा किया था। आपने देखा हमारे नेता नीतीश कुमार जब मीटिंग में अब जा रहे हैं तो एक तो सुना अपनी बात कह करके और मोदी का टेप सुनाते हैं कि देखिए क्या वादा किया था, वो टेप बजता है और उसके बाद जनता थू थू करती है उनको। हम लोग भी ये कर रहे हैं। अब बात है कि थोड़ा अभी हम लोगों को जो कारपोरेट मीडिया है, छोटे, उसका समर्थन अभी नहीं।
उसका समर्थन आपको आपको नहीं मिल रहा है। चलिए अब बहरहाल इस मुद्दे पर और कई और पहलुओं पर हम अभी बात करेंगे, लेकिन फ़िलहाल वक्त हो चला एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम फ़ौरन हाजिर होते हैं और अली अनवर साहब के साथ इस बातचीत को हम आगे बढ़ाते हैं और देश और देश के साथ जुड़े हुए तमाम मुद्दों के कुछ और पहलू पर बात करते हैं। आप कहीं मत जाइएगा, बने रहिएगा हमारे साथ।